नमस्कार दोस्तों, Asli Prachin Totke यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं। आज आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं जल्दी शादी करने का उपाय, जल्दी रिश्ता पक्का करने का उपाय, लव मैरिज या प्रेम विवाह करने का उपाय। तो दोस्तों, इस सोमवार के दिन करें ये उपाय। आपकी शादी में जो भी परेशानी आ रही थी, जो भी बाधा आ रही थी, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आप भी भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिवलिंग के सामने बैठकर इस उपाय को कर लेते हैं तो आपकी शादी में जो भी परेशानी आ रही थी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप भी शादी के बंधन में बंधना चाहते हैं, लेकिन कैसे, लाख कोशिश करने के बाद आपके लिए शादी के रिश्ते नहीं आते, रिश्ते आते हैं लेकिन बात नहीं बन पाती, तो ऐसे समय में दोस्तों आपको निराश होने की बजाय कुछ वशीकरण के टोटके उपाय जान लेने चाहिए, जिसका प्रयोग करके आप भी जल्दी शादी के बंधन में बन सके, आप भी प्रेम विवाह कर सके या आप भी जल्दी से जल्दी रिश्ता पक्का कर सके। दोस्तों, जो आपको उपाय और टोटका हम आप बताने जा रहे हैं उसको जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना होगा। अगर आपने उस टोटके को मिस कर दिया तो आप भी दोस्तों कभी जान नहीं पाएंगे कि सोमवार के दिन आपको कौन सा उपाय करना है, जिसे करने के बाद आपके लिए शादी के रिश्ते आने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, जो आपको उपाय और टोटका करना है, ये उपाय आपको भगवान शिव के मंदिर में जाकर करना है सोमवार के दिन। आप सभी दोस्तों जैसा जानते हैं कि अभी नवरात्रि चल रही है और अगर आप इस सोमवार के दिन ये उपाय करेंगे तो ये आपको बहुत जल्दी असर दिखाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सोमवार के दिन भगवान शिव के मंदिर में जाना है, शिवलिंग को अच्छे से स्नान कराना है। उसके बाद आपने सात बेल पत्थर रख देने हैं शिवलिंग के पास और दो फूल भी रख देने हैं आपने उसके पास में। और जो फूल आपने रखने हैं गेंदे के फूल होने चाहिए। उसके बाद आपने पान के पत्तों पर सिंदूर की मदद से ओम बनाकर शिवलिंग के ऊपर रखकर ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र के 108 बार जाप करना है। जो भी आपकी मनोकामना है उसको बोलते हुए आपने ये जाप करना है। उसके बाद आपने भगवान शिव और माता पार्वती के मंदिर में जाना है, यानी कि अगर शिवलिंग बाहर लगा हुआ है तो मंदिर में आपने अंदर जाना है। भगवान शिव और माता पार्वती का गठबंधन आपने करना है, जैसे जब फेरे होते हैं उस टाइम करते हैं। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके लिए जल्दी शादी के रिश्ते आएंगे। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर कॉल करें। वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।